नमस्कार, हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को बताऊंगी rose plant का कौन सा ब्रांच पर फूल आता है, कौन सही ब्रांच है, कौन गलत ब्रांच है। बहुत जन का मन में ये सवाल आता है, सात पत्ता वाला ब्रांच होने से इस पर फूल नहीं आएगा, लेकिन बात ऐसा नहीं होता है, एक तरीका होता है फूल आने का। तो आज चलिए मैं आप लोगों को दिखाऊंगी कौन सा ब्रांच पर फूल आएगा। देखिए आज बटम rose पर फूल खिला है, कितना सुंदर लग रहा है। तो ऐसे ये प्लांट पर भी होता है, लेकिन आज मैं आप लोगों को ये प्लांट का ऊपर नहीं दिखा पाऊंगी। जो जो प्लांट नया रिपोर्टिंग होता है उस पर ज़्यादा ये प्रॉब्लम आता है। कुछ दिन पहले मैं जो प्लांट रिपोर्टिंग करी थी, देखिए वो ये वाला प्लांट है, इस पर आया है आपका जो ब्रांच, वो ब्रांच पर फूल खिले या ना खिले। ये जो प्रॉब्लम आता है सही ब्रांच और गलत ब्रांच का, नीचे से जो ब्रांच आता है इस पर जो प्रॉब्लम होता है ना, ये प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। देखिए ये पौधा को, ये जो ब्रांच आया है, नया नया दो ब्रांच आया है, ये दो ब्रांच आपका नीचे से आया है, जो ग्राफ्टेड एरिया है उसका नीचे से आया है। तो इस पर क्या फूल खिलेगा? नहीं, इस पर फूल नहीं खिलेगा। ये जंगली ब्रांच है, जो ब्रांच ग्राफ्टेड एरिया का ऊपर से आता है, यहाँ से आता है, उस पर फूल खिलेगा, लेकिन जो नीचे से आता है उस पर फूल नहीं खिलेगा। तो इसको हटाना है। देखिए कितना बड़ा हो गया है, इसका पत्ते का डिजाइन भी थोड़ा सा अलग रहता है, ये थोड़ा सा लंबा लंबा रहता है। ये देखिए यहाँ पर भी जो निकला है इस पर भी पत्ते एक है, लेकिन जो मेन पौधा है उसका पत्ते अगर आप देखिएगा तो वो पत्ते अलग रहता है। तो इसको हटाना है। ये जो नीचे से आया है, ग्राफ्टेड एरिया का नीचे से आया है, इसको हटाने के लिए आपको इसका जड़ से निकालना है, इसको काटना नहीं है, इसको तोड़ना है। तो जहां से आया है वो जगह को पहले निकालिए, उसके बाद इसको हटाइए। अगर कटिंग कर देंगे ना, वहां से फिर से ब्रांच निकाल के आएगा, इसलिए आपको पूरा इसको तोड़ के हटाना है। पहले पूरा निकाल लिए, कहाँ से ये निकला है, मिट्टी को पूरा हटा दिए। अब इसको तोड़ना है। देखिए ये ग्राफ्टेड एरिया कितना ऊपर में है और ये कितना नीचे से निकला है। इसको आपको ऐसे उंगली से तोड़ना है, ऐसे दबा दीजिए तो ये टूट जाएगा।
इस तरह से तोड़ने से ये और नहीं निकलेगा, कटिंग कर देने से यहाँ से फिर से निकलेगा। ये देखिए मैं दोनों को तोड़ ली। अब ये दोनों को हटा देना है आपको और ये जगह को थोड़ा सा मिट्टी से भर देना है जहाँ पर गड्ढा करे। देखिए ये दोनों ब्रांच कितना बड़ा हो गया था, इतना बड़ा आप लोग मत करिए, आप लोग इसका पहले ही तोड़ दीजिए। देखिए पत्ते का डिजाइन सब में सेवन पत्ता है, लेकिन पत्ते का डिजाइन थोड़ा सा अलग है, ये थोड़ा सा लंबाई में है। अगर पौधा का पत्ता लंबाई में रहता तो इसका साथ मिलता, लेकिन पौधा का जो मेन पत्ता है वो गोल गोल है। देखिए ये किस टाइप का गोल गोल है, थोड़ा सा लाल लाल है, वो थोड़ा सा ग्रीन ज़्यादा है इस पर और लंबा भी है। ये डिफरेंस देख के भी आपको पता चलेगा कि ये फूल नहीं आएगा। देखिए दोनों का पत्ते का डिजाइन ये कितना बड़ा बड़ा है, गोल गोल है, लेकिन इस पर भी देखिए सेवन पत्ता है, लेकिन इस पर आपका फूल आएगा। ये और एक ब्रांच, ये ग्राफ्टेड एरिया है, उसका नीचे से थोड़ा सा नीचे से और एक ब्रांच निकला है, इस पर भी फूल नहीं आएगा, ये भी जंगली ब्रांच है, इसको भी हटाना है। ये ब्रांच पर आपको देखिए सेम पत्ता दिख रहा है, लंबा लंबा है, है ना, लंबा, और इस पर ना कांटा आपका मेन ब्रांच पर है, उससे ज़्यादा कांटा इस ब्रांच पर आपको मिलेगा। लेकिन इधर देखिए सही ब्रांच पर कहीं कहीं आपको कांटा दिखेगा, दूर दूर में है। तो ये चीज देख के भी आप समझ जाइएगा कि ये जंगली ब्रांच है। अब इसको हटा देना है। ग्राफ्टेड एरिया का नीचे से जो ब्रांच निकलेगा उसको हटा देना है। ये सीधा एक बात समझ लीजिए तो आपका rose plant में कोई दिक्कत नहीं आएगा। हटाने का समय इसको तोड़ के हटाइए। देखिए इसको मैं तोड़ दी, अब इसको हटा देने से यहाँ से और ब्रांच नहीं आएगा। जो सेवन पत्ता हो या फाइव पत्ता हो, पौधा का जो ग्राफ्टेड एरिया है उसको रिपोर्टिंग करने का समय मिट्टी का ऊपर में रिपोर्टिंग करिए और पौधा पर ये चीज देखिए कि ग्राफ्टेड एरिया का नीचे से ब्रांच आ रहा है या ऊपर से। देखिए इस पर भी सात पत्ता है, लेकिन ये तो ऊपर वाला ब्रांच है, इस पर फूल आएगा। इसका मतलब ये हुआ कि सेवन पत्ता होने से ही वो जंगली ब्रांच है, ये नहीं, जंगली ब्रांच है ग्राफ्टेड एरिया का नीचे से जो निकला है वो वाला। ये चीज देख के आप लोग तोड़ दीजिए, उसको हटा दीजिए, तो आपका पौधा हेल्दी रहेगा, सुस्त रहेगा और नया ब्रांच से ही ब्रांच निकालेगा और पौधा पर फूल आएगा।
ये चीज़ फॉलो करने से आपका rose plant पर कोई दिक्कत नहीं होगा। देखिए पौधा भी खुश, पौधा हेल्दी हो गया। अब पौधा पर नया नया ब्रांच ऊपर से आएगा और पौधा भी घना होगा, पौधा का फूल भी आएगा। तो फ्रेंड्स यही आज आप लोगों को बताना था। मेरे हिसाब से आप लोगों का रोज प्रॉब्लम सॉल्व हो गया होगा। प्रॉब्लम ज़्यादा आता है आपका नया जो पौधा रिपोर्टिंग करते हैं ना, उसमें से रिपोर्टिंग करने का समय इसको ऊपर में रखिएगा ना तो आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। ब्रांच कहाँ से आ रहा है, नीचे से ना ऊपर से, ये थोड़ा सा देख के रिपोर्टिंग करिए।
और एक बात, इसको हटाने में ज़्यादा देरी मत करिए, ज़्यादा दिन इंतज़ार मत करिए। जैसे ही आपको ब्रांच दिखे ग्राफ्टेड एरिया का नीचे से आया है, तभी आप हटा दीजिए। ये हटा देने से पौधा हेल्दी रहता है। अगर नहीं हटाइएगा तो पौधा का एनर्जी पूरा खा जाता है, कलियाँ फूल बनने नहीं देता है। तो ये चीज़ को आपको जल्दी करना है। ज़्यादा दिन करिएगा तो ज़्यादा एनर्जी वेस्ट होगा, पौधा भी बहुत कमज़ोर हो जाएगा, खुशी नहीं रहेगा, तो आपको भी लगेगा कि पौधा मेरा कैसा हो गया है। तो फ्रेंड्स मेरे को लगता है आप लोग उनको मेरा वीडियो अच्छा लगा है। अगर अच्छा लगा है थोड़ा लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलती हूँ एक नया टॉपिक में, तब तक के लिए बाय बाय।